नमस्कार दोस्तों, एक बार मैं फिर से स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का आपका अपने YouTube channel GURUVAR G.K. में। जी हां दोस्तों, तो एक बार मैं फिर से हाजिर हूं आप लोगों के लिए लेकर एक नई जानकारी जो कि CISF यानी कि Central Industrial Security Force में निकले दो पदों यानी कि असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर स्टेनोग्राफर और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के पदों के संदर्भ में है। जी हाँ दोस्तों, इसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले मैं बता दूं कि यदि आप इस फॉर्म को भरना चाहते हैं तो आपको पूरा वीडियो देखना होगा ताकि आप समझ जाएं कि आप इस फॉर्म को भरने योग्य हैं या नहीं हैं, या फिर आगे की तैयारी आपको किस प्रकार से करनी है ताकि आप इसमें सफल हो सकें। तो सबसे पहले हम बात करें एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाने के डेट की, तो 26 सितंबर 2022 यानी कि आज के डेट से यह फॉर्म भरा जाना प्रारंभ हो चुका है और 25 अक्टूबर 2022 तक इसका लास्ट डेट है, यानी कि 26 सितंबर से लेकर 25 अक्टूबर तक आप इसके फॉर्म को भर सकते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि ये मेल और फीमेल दोनों के लिए है, तो किसी भी प्रकार की बिना किसी समस्या के मेल और फीमेल दोनों भर सकते हैं इसके फॉर्म को। यहाँ पे देखिए, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर यानी कि स्टेनोग्राफर का जो पे लेवल है वह फाइव है, यानी कि उनतीस हज़ार दो सौ रुपये से लेके बानवे हज़ार तीन सौ रुपये तक है। वही हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की बात करें तो इसका जो पे लेवल है वह फोर है, यानी कि पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये तक है। चलिए हम बात कर लेते हैं टोटल पोस्टों की। तो इसमें देखिए, सबसे पहले यदि मैं असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर स्टेनोग्राफर की बात करूं तो इसमें टोटल पोस्ट 122 निकाले गए हैं। वहीं हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में 418 पद निकाले गए हैं। ये अलग-अलग विभाग, ये अलग-अलग क्षेत्रों में बटे हुए हैं, यानी कि अलग-अलग वर्गों में। जैसे कि यदि हम यहाँ पे असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर स्टेनोग्राफर की बात करें तो यहाँ पे डायरेक्ट मेल की चालीस पदें हैं अनरिजर्व के लिए, तेरह एससी के लिए है, सात एसटी के लिए, ओबीसी के लिए पच्चीस और ईडब्ल्यूएस के लिए नौ, यानी कि कुल मिलाकर चौरानवे पद आए हैं केवल मेल कैंडिडेट्स के लिए। फीमेल, जैसा कि आप लोगों को पता है कि फीमेल को भी यहाँ पे अलग से सीटें निकाली जाती हैं। तो यहाँ पे जो डायरेक्ट फीमेल है, यहाँ पे डायरेक्ट का मतलब ये हुआ कि जिसका CISF से कोई संबंध नहीं है, यानी कि बिल्कुल नया नवेले ऐसे अभ्यर्थी जो पहली बार इसका फॉर्म भरेंगे। यानी कि यहाँ पे देखिए डिपार्टमेंटल जो भर्ती है, यहाँ यानी कि ये ये ऐसे अभ्यर्थियों के लिए है जो पहले से ही इस डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं, तो ये उनके लिए सीटें हो जाएंगी। यहाँ पे डायरेक्ट फीमेल की यदि मैं बात करूँ तो अनरिजर्व के लिए छः, एससी के लिए एक, एसटी के लिए जीरो और ओबीसी के लिए यहाँ पे दो और ईडब्ल्यूएस के लिए एक सीट यहाँ पे है। और यहाँ पे टोटल पोस्ट जो महिलाओं के लिए निकाला गया है डायरेक्ट फीमेल के लिए वह दस है। वहीं हम डिपार्टमेंटल की बात करें तो यहाँ पे अट्ठारह टोटल पद निकाले गए हैं, यानी कि कुल मिलाकर यहाँ पे एक सौ बाईस पद निकाले गए हैं। यहाँ पे आप लोग को एक बात समझना होगा, यहाँ पे जो डायरेक्ट फीमेल में एसटी कैंडिडेट्स की जो जीरो सीटें हैं, तो इसका मतलब ये नहीं हुआ कि एसटी कैंडिडेट फॉर्म भर ही नहीं पाएंगी। एसटी कैंडिडेट जो फॉर्म भरेंगी वो महिला अनरिजर्व्ड यानी कि छः जो सीटें हैं उसके अंतर्गत फॉर्म भर सकती हैं, लेकिन इसमें होगा ये कि उन्हें आरक्षण का लाभ नहीं मिल पाएगा सीटों में।
वहीं चलिए बात कर लेते हैं हम हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की। हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में 418 पद निकाले गए हैं, जिसमें डायरेक्ट मेल यानी कि जिसका कोई संबंध नहीं है CISF से, तो डायरेक्ट मेल में अनरिजर्व के 132, एससी के यहाँ पे 47, एसटी के 23 और ओबीसी के 86 और ईडब्ल्यूएस के 31 पद निकाले गए हैं। कुल मिलाकर 319 पद यहाँ पे निकाले गए हैं। डायरेक्ट फीमेल की यदि मैं बात करूँ तो यहाँ पे 17 पद अनरिजर्व्ड के, 5 एससी के, 2 एसटी के, 9 ओबीसी के, 3 ईडब्ल्यूएस के, यानी कि 36 कुल पद निकाले गए हैं। यदि मैं डिपार्टमेंटल भर्ती की बात करूं तो यहाँ पे 63 पद निकाले गए हैं टोटल, वो भी अलग-अलग वर्गों के लिए बटा हुआ है, आप लोग देख लीजिएगा। यानी कि टोटल पदों की बात करें तो 418 हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की पदें हैं, मतलब बहुत अच्छी पदें आई हैं, 418 कम नहीं होती हैं। सामान्य तौर पे देखा जाता है कि अर्धसैनिक बलों में जो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की भर्तियां निकलती हैं वो अमूमन 100 से 200 के आसपास ही रहती हैं, लेकिन इसमें लगभग दोगुनी संख्या में ये संख्या निकली हुई है, इसकी संख्या दुगनी है, तो आप समझ सकते हैं कि बहुत ही बेहतरीन अवसर है आप लोगों के लिए। चलिए बात कर लेते हैं सबसे महत्वपूर्ण यानी कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पे स्टेनोग्राफर यानी कि सब इंस्पेक्टर स्टेनोग्राफर और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। तो इसके लिए सामान्य तौर पे आप लोग को इंटरमीडिएट या फिर सीनियर सेकेंडरी स्कूल का सर्टिफिकेट आप लोग के पास होना चाहिए, यानी कि यदि आप 12वीं की परीक्षा पास हैं तो आप इसके फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पे देखिए बिफोर क्लोजिंग डेट यानी कि इसका जो क्लोजिंग डेट है जो कि 25/10/2022 है, उसके पहले यानी कि उस तारीख या फिर उसके पहले आप लोग के आप लोग का जो रिजल्ट है वह डिक्लेयर हो जाना चाहिए ट्वेल्थ का। तो अभी तक मुझे लगता है कि सबका अक्टूबर तक किसी का भी नहीं रहता है। अमूमन देखा जाए कि हर बोर्ड का जुलाई या फिर अगस्त तक तो रिजल्ट आ ही जाता है, तो कोई समस्या किसी को नहीं होने वाली है इसमें। चलिए बात कर लेते हैं हम Age limit की। Age limit इसमें मांगा गया है सामान्य अभ्यर्थी के लिए 18 से 25 साल, जिसकी गणना 25/10/2022 से की जाएगी, यानी कि 25/10/2022 को आपकी उम्र 18 से कम नहीं होनी चाहिए और 25 साल से अधिक नहीं होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पे देखिए कुछ छूट भी मिलता है, जैसे कि शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब्स वाले को या फिर अदर बैकवर्ड क्लास यानी कि ओबीसी क्लास के अभ्यर्थियों को। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जनरल अभ्यर्थी के, यानी कि जो सामान्य वर्ग के अभ्यर्थी होंगे उनकी जो ज, उनका जो जन्म होना चाहिए वह छब्बीस दस उन्नीस सौ संतानवे के पहले का नहीं होना चाहिए और पच्चीस दस दो हज़ार चार के बाद का नहीं होना चाहिए। यदि वो शेड्यूल्ड कास्ट या फिर शेड्यूल्ड ट्राइब्स यानी कि S C S T candidate हैं तो उन्हें पाँच साल का छूट मिलता है, यानी कि उनका जो जन्म है वह छब्बीस दस उन्नीस सौ बानवे के पहले का नहीं होना चाहिए और पच्चीस दस दो हज़ार चार के बाद नहीं होना चाहिए। वहीं हम बात करें अदर बैकवर्ड क्लास की, जिन्हें तीन साल की छूट मिलती है, तो इनका जो जन्म होना चाहिए वह छब्बीस दस उन्नीस सौ चौरानवे के पहले का नहीं होना चाहिए और पच्चीस दस दो हज़ार चार के बाद का नहीं होना चाहिए। तो ये था आप लोग का Age limit. चलिए हम बात कर लेते हैं हम फिजिकल स्टैंडर्ड की, यानी कि कितनी हाइट चाहिए, कितनी चेस्ट चाहिए, इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जनरल कैंडिडेट्स की, यानी कि यहाँ पे केवल देखिए शेड्यूल्ड ट्राइब्स को छोड़कर बात कही गई है।
तो जो जनरल कैंडिडेट हैं उनकी जो हाइट होनी चाहिए वह मेल की एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर और फीमेल की 155 सेंटीमीटर होनी चाहिए। लेकिन देखिए हाइट में भी कुछ लोगों को छूट मिलती है। तो यदि वह मतलब पहाड़ी क्षेत्र के संदर्भ में कुछ अभ्यर्थी हैं, जैसे कि गढ़वालीज, कुमायूनीज, गोरखा, डोगरा, मराठीज़ कैंडिडेट्स हैं, या फिर वह सिक्किम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय, असम, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर के संदर्भ में वहाँ के निवासी हैं, तो उनकी जो मेल की हाइट होनी चाहिए वह एक सौ बासठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर न्यूनतम हाइट होनी चाहिए और फीमेल की जो हाइट होनी चाहिए वह 150 सेंटीमीटर से कम नहीं होनी चाहिए। वहीं जहाँ पे यहाँ ऊपर जो शेड्यूल्ड ट्राइब्स की बात की गई थी, अब यहाँ पे जो हाइट मांगी गई है, यहाँ पे देखिए एससी कैंडिडेट को इसमें छूट नहीं मिलता है, यानी कि यदि वह शेड्यूल कास्ट के हैं तो उन्हें कोई छूट नहीं मिलेगा, चाहे वो ओबीसी हो, चाहे जनरल हो, चाहे शेड्यूल कास्ट के हों, तो उन्हें उनकी जो हाइट होनी चाहिए वो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर ही होनी चाहिए और फीमेल की 155 सेंटीमीटर ही होनी चाहिए। लेकिन शेड्यूल ट्राइब्स को यहाँ पे छूट मिल जाता है, इनकी जो हाइट होनी चाहिए वो एक सौ बासठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर कम से कम होनी चाहिए और महिलाओं के लिए 150 सेंटीमीटर होनी चाहिए। चलिए अब चेस्ट की बात कर लेते हैं। तो चेस्ट के बारे में मैं बता दूं कि मेल की केवल चेस्ट की मपनी की जाती है, फीमेल के चेस्ट की मपनी नहीं की जाती है। तो यहाँ पे देखिए, जैसा कि पहाड़ी क्षेत्र के अभ्यर्थियों के लिए हाइट में छूट था, लेकिन हाइट में तो छूट मिलता है लेकिन चेस्ट में इन्हें कोई छूट नहीं मिलता है। तो सभी के लिए, यानी कि सभी वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए आपकी जो न्यूनतम चेस्ट चाहिए, यानी कि बिना फुलाव के जो आपका चेस्ट होना चाहिए वह सतहत्तर सेंटीमीटर का होना चाहिए, उससे कम नहीं होना चाहिए। और पाँच सेंटीमीटर का फुलाव, यानी कि उससे ज़्यादा पाँच या उससे ज़्यादा आप लोग का फुलाव चाहिए। वहीं हम शेड्यूल्ड ट्राइब्स की बात करें तो शेड्यूल्ड ट्राइब्स को इसमें एक सेंटीमीटर का छूट मिल जाता है, यानी कि यदि बिना फुलाव की उनकी चेस्ट छिहत्तर सेंटीमीटर है तो इसमें सेलेक्ट हो जाएंगे और इन्हें भी फुलाव पाँच सेंटीमीटर का ही होना चाहिए। महिलाओं का यहाँ पे चेस्ट की मपनी नहीं की जाती है, उनके हाइट की, उनके वेट की मपनी की जाती है। चलिए बात कर लेते हैं इसमें जो Skill Test होता है उसमें क्या-क्या होता है। तो इसमें देखिए जैसे कि दो पद हैं, एक तो असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर स्टेनोग्राफर की है और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की है। सबसे पहले हम असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की बात करते हैं। तो असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर को सबसे पहले स्टेनोग्राफी का टेस्ट देना होता है, जो कि 10 मिनट पे 80 शब्द प्रति मिनट के हिसाब से Typing करना होता है। यदि हम ट्रांसक्रिप्शन की बात करें तो यहाँ पे 50 मिनट का समय दिया जाता है इंग्लिश के लिए और पैंसठ मिनट का समय दिया जाता है हिंदी के लिए। वहीं हम बात करें अब हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की, हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में Typing टेस्ट होता है। तो Typing टेस्ट में आप लोग का जो इंग्लिश में यदि आप टाइप करते हैं तो आपका जो Typing स्पीड होना चाहिए वह पैंतीस शब्द प्रति मिनट होना चाहिए और हिंदी Typing आप लोग का तीस शब्द प्रति मिनट होना चाहिए। चलिए बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की। तो एप्लीकेशन फ़ीस के यहाँ पे देख लीजिए, शेड्यूल कास्ट हो गया, शेड्यूल ट्राइब्स हो गया, फीमेल हो गए और एक्स सर्विस मैन को छोड़कर बाकी सभी लोगों को सौ रुपये देना होता है, यानी कि किसी भी वर्ग से संबंध रखते हों उन्हें सौ रुपये देना होगा। लेकिन यदि वो महिला हैं, शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं या फिर शेड्यूल्ड कास्ट से संबंध रखते हैं या फिर एक्स सर्विस मैन है तो उन्हें फ़ीस देने की आवश्यकता नहीं है।
चलिए बात कर लेते हैं हम सिलेक्शन प्रोसेस की, यानी कि कैसे आप लोग का सिलेक्शन किया जाएगा। तो इसमें सबसे पहले आप लोग का फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट यानी कि पीएसटी होता है और उसी में आप लोग का डॉक्यूमेंटेशन होता है। जैसा कि मैंने आपसे बताया भी कि जिसमें हाइट और चेस्ट जैसा कि ऊपर मैंने बताया कि कितना चाहिए, तो इन सब का जो मपनी होगा वह फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट यानी कि पीएसटी में होगा और आपका डॉक्यूमेंटेशन यानी कि आपके दस्तावेजों की जांच भी इसी समय यानी कि पहले स्टेप में ही की जाएगी। इसमें मुख्य रूप से जब आप पहली बार जाते हैं पीएसटी के लिए और डॉक्यूमेंटेशन के लिए, सबसे पहले आपका हाइट पार्ट टेस्ट होता है। इसमें देखिए, जैसे कि सामान्य रूप से आप लोग किसी भर्ती में देखोगे तो गेट पे ही दो रॉड लगा दिया जाता है, ऊपर एक पटरी रख दी जाती है और उसके अंदर से अभ्यर्थियों को सीधा करके गुजारा जाता है। तो यहाँ पे मतलब एक छटनी का एक पैमाना निर्धारित कर दिया जाता है कि मतलब ऐसे अभ्यर्थी जो बहुत छोटे हैं हाइट में, उन्हें वहीं पे छाट दिया जाता है, उन्हें आगे प्रोसेस में नहीं लिया जाता है। जब आपका हाइट का नपनी हो जाता है तो फिर फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट के अंतर्गत भी आप लोग का फिर अच्छे ढंग से आप लोग का हाइट की मपनी की जाती है, उसमें आप लोग के चेस्ट की मपनी की जाती है, महिलाओं के वेट की को मापा जाता है, ये सारी चीज़ें होती हैं और फिर साथ में वहीं पे आप लोग का डॉक्यूमेंटेशन कर लिया जाता है। जब पहला स्टेप ख़त्म हो जाता है यानी कि पीएसटी और डॉक्यूमेंटेशन का, तो फिर आप लोग का रिटन एग्जामिनेशन कराया जाता है, जो कि या फिर ओएमआर यानी कि ऑफलाइन भी हो सकता है और कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट या सीबीटी मोड भी हो सकता है। इसमें देखिए, इसमें हंड्रेड क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जाते हैं और हंड्रेड नंबर के होते हैं और दो घंटे यानी कि एक सौ बीस मिनट का आप लोग को समय दिया जाता है। पेपर आप लोग का चार भागों में यानी कि ए बी सी डी में बटा रहता है। सबसे पहले जनरल इंटेलिजेंसी होता है पार्ट एक में, जो कि पच्चीस क्वेश्चन आता है पच्चीस नंबर का। जनरल नॉलेज के होते हैं पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के। अर्थमेटिक यानी कि मैथमेटिक्स के प्रश्न होते हैं पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस मिनट में। आप लोग को इंग्लिश और हिंदी एक में चुनना होता है पार्ट डी में। पच्चीस क्वेश्चन होते हैं और पच्चीस नंबर के होते हैं और ड्यूरेशन सब मिलाकर एक सौ बीस यानी कि दो घंटे में आप लोग को कंप्लीट करना होता है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, यानी कि यदि आप कोई प्रश्न गलत करते हैं तो उसके लिए कोई भी उत्तर आप लोग जो आप लोगों ने जो सही किया है उसमें से कोई भी मार्क्स नहीं काटा जाएगा। जब आप लोगों का ये रिटन टेस्ट हो जाता है तो उसी के आधार पे एक कट ऑफ तैयार किया जाता है और cut off test cut off तैयार करने के बाद आप लोग का Skill Test, जैसा कि मैंने बताया कि जो Typing और जो स्टेनोग्राफिंग की बात की गई वह इसी Skill Test के अंतर्गत ही लिया जाता है। और ये जो Skill Test होता है वह हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का हो चाहे स्टेनोग्राफर का हो, यह क्वालिफाइंग नेचर का होता है, यानी कि इसका नंबर आप लोग का नहीं जुड़ता है फाइनल मेरिट लिस्ट में। यानी कि यदि आप इसमें पास हो जाते हैं तो फिर आप लोग का जो आप लोग को मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए भेज दिया जाता है। मेडिकल एग्जामिनेशन के बाद यदि अधिक बच्चे बचे जाते हैं पदों के संख्या के आधार पे, तो फिर से एक कट ऑफ निकाला जाता है, जो कि आप लोग के रिटन एग्जाम यानी कि O M R based examination जो हुआ था या फिर जो कंप्यूटर एग्जामिनेशन हुआ था, उसी के आधार पे आप लोग का एक फाइनल मेरिट लिस्ट निकाला जाता है, फाइनल कट ऑफ निकाला जाता है, फिर आप लोग का चयन इसमें कर लिया जाता है।
तो दोस्तों यही जानकारी आप लोग को देनी थी। आशा करता हूँ कि जानकारी आप लोग को समझ में आई होगी और जानकारी अच्छी भी लगी होगी। यदि जानकारी अच्छी लगी तो इसे लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि जब हम नई वीडियो लेकर आएँ तो उसकी जानकारी आपको हो सके। तो हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।